hello guys, क्या हाल चाल है। सबसे पहले आपका welcome करूंगा मैं इस चैनल the achiever zone पे, और यहाँ पर हम लोग आज पढ़ेंगे number system का पार्ट टू। तो I hope सभी लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे, चीज़ें समझ में आ भी रही होंगी, और जो नई सीरीज चला रहे हैं इन क्वेश्चंस को आप काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करने वाले हो। अगर आपके कोई डाउट्स भी होते हैं जो कि प्रीवियस ईयर से हैं या ऐसे क्वेश्चन रेंज से जो एग्जाम रिलेटेड है, तो आप मुझे सेंड कर सकते हो। नंबर आपके सामने स्क्रीन पे दिया हुआ है, उनको भी मैं डिस्कस करा दूंगा, because इतने सारे क्वेश्चन तो हो ही रहे हैं यहाँ पर। तो आज अपना इसका पार्ट टू हम लोग डिस्कस करेंगे अचीवर सीरीज का, और यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें वन बाय वन स्टार्ट करते हैं, राइट। तो सबसे पहले अपना डिस्क्रिप्शन आप सभी लोग जानते हैं, मैंने कौन कौन से प्लेटफॉर्म से पढ़ाया हुआ है, आपके सामने स्क्रीन पे है। यहाँ पर हम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको गाइडेंस प्रोवाइड कराते हैं। अब मैक्सिमम बेनिफिट कैसे ले सकते हैं, हमेशा बताता हूँ, फिर से बताऊंगा कि आपको वीडियो पूरा पूरा देखना है, स्टार्टिंग टू एंड आपको वीडियो देखना है। जब तक आप शुरू से लास्ट तक नहीं देखेंगे आपको उसका प्रॉफिट नहीं मिलेगा। और अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स को वीडियो देखने के बाद बनाएं, वीडियो के साथ साथ कभी भी नोट्स मत बनाएं, because फिर समझ नहीं पाओगे। साथ में देखना है तो आप पहले क्वेश्चंस को पढ़ें, उन्हें सॉल्व करें साथ साथ, और अपना आंसर कमेंट करें, राइट। नोट्स बनाना बाद पे। और रिस्पेक्टिव ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे आपको थोड़ा और अच्छे से गाइडेंस मिल जाएगा। लिंक उनका डिस्क्रिप्शन पे है। और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो या इसके अलावा जो वीडियो मैं पहले पढ़ा चुका हूँ उन्हें अगर पढ़ना है, देखने हैं, कॉन्सेप्ट्स बेसिक नहीं पता, तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाएं, वहाँ पे सब कुछ मैंने जिस तरीके से पढ़ना चाहिए एग्जैक्ट उसी तरीके से बनाकर रखा हुआ है, राइट। तो अपना आज का पार्ट स्टार्ट करेंगे एक क्वेश्चन के साथ, और जब तक लोग जुड़ रहे हैं आप जल्दी से इसका आंसर मुझे दे दीजिए। क्वेश्चन है which of the following is correct. Question बहुत ईजी है और ये आपका पूछा गया है सीजीएल मेंस एग्जाम दो हज़ार सोलह पे। जैसा मैंने हमेशा कहा है ना कि प्री और मेंस पे ऐसा कोई फिक्स नहीं होता कि यार ये क्वेश्चन हमेशा प्री का है, ये मेंस का है। देखो कितना आसान क्वेश्चन दिया है, आसान है ना, उड़ा दो। आंसर बताओ जल्दी से, कमेंट सेक्शन में आंसर देखना चाहिए क्या है, राइट। पूछा गया इनमें से ग्रेटेस्ट कौन सा है फ्रैक्शन। वैसे फ्रैक्शन का ग्रेटेस्ट स्मॉलेस्ट आप लोग ऑलरेडी कर लेते हो, उसमें कुछ है नहीं इतना ज़्यादा बताने के लिए, बट करके दिखाओ। कई बार स्टूडेंट इनमें डाउट पे रहते हैं, बस आपको पकड़ना होता है क्या है। देखो क्या होना चाहिए आंसर, ऑप्शन one two three four क्या बनना चाहिए फ्रैक्शन पे। जैसे यहाँ पर दिख रहा है ना, मुझे एक चीज़ दिखाई दी, जैसे यहाँ पे दिखा है two by three, three by five और इलेवन बाई फिफ्टीन। ऐसे ही यहाँ पर एक फ्रैक्शन का ग्रुप दिखा, यहाँ पर दूसरे का ग्रुप दिखा, यहाँ तीसरे का, यहाँ चौथे का, और सब पे वैल्यूज क्या हो रही हैं, चेंज हो रही हैं या रिपीटेड है। Two eleven three, two eleven three, two eleven three, सब पे डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर पे एक ही चीज़ें चेंज हो रही हैं यहाँ पर। तो इसको एक चीज़ आप समझ सकते हैं केवल डिनोमिनेटर पार्ट। देखो डिनोमिनेटर पार्ट पे क्या है, एक जगह थ्री था, एक जगह फाइव था, एक जगह फिफ्टीन। तो तरीका तो यही होता है ना कि इनका डिनोमिनेटर सेम कर ले, तो हर जगह इतना करना मत, आपको पता है कि आप इसको कैसे निपटा सकते हैं। हर जगह डिनोमिनेटर तो फिफ्टीन ही बन जाएगा। देखो फिफ्टीन, फाइव और थ्री इनका एल सी एम ले लो, या फाइव, फिफ्टीन और थ्री का एल सी एम ले लो, या फाइव, थ्री, फिफ्टीन, कहीं से भी ले लो यार, फिफ्टीन ही तो एल सी एम बनेगा। और एल सी एम बनाने के लिए जो न्यूमरेटर के साथ करना पड़ेगा ना उसे साथ साथ रखो, समझ लो डायरेक्टली कर सकते हो। अगर हम यहाँ एल सी एम बनाएंगे, जैसे एक बार मैं करके दिखाता हूँ, इसके बाद बार बार मैं नहीं लिखूंगा, ठीक है, बाकी सब पे आप डायरेक्टली देखेंगे। अगर हम यहाँ एल सी एम बनाएं two by three, three by five, यार कहाँ लिख रहा है ये, two by three, three by five और इलेवन अपॉन फिफ्टीन। जैसे ही एल सी एम फिफ्टीन बनाओगे तो इधर किससे गुणा, मल्टीप्लिकेशन फाइव से, इधर किससे, थ्री से, तो यहाँ पे क्या बनेगा, ये बनेगा टेन, ये बनेगा नाइन और ये बनेगा इलेवन। तो भाई ये जो टेन, नाइन और इलेवन बना, क्या इसको आप डायरेक्टली नहीं समझ सकते थे क्या होगा? डायरेक्टली भी समझ सकते थे ना। तो आप कहोगे सर यहाँ पर जो निशान लगा है वो इस तरीके से लगा हुआ है और ये निशान तो गलत लगा हुआ है because ten से बड़ा नाइन नहीं है, नाइन से बड़ा इलेवन तो है बट टेन से बड़ा नाइन नहीं है, तो ये ऑप्शन नंबर वन तो सही नहीं हो सकता। तो ये जो मैंने लिखा है खुद सोच के बताओ क्या इसे लिखने की नीड है? बिल्कुल नहीं है। चलो तो अगले वाले पे डायरेक्टली देखो क्या बन पा रहा है। कोई एक ऑप्शन यहाँ पर सही होगा और उस सही ऑप्शन को आपको यहाँ से निकालना है। तो नेक्स्ट वाले पे क्या होगा, देखो यहाँ पर फिफ्टी फाइव है तो थ्री से मल्टीप्लाई कराओगे, इधर क्या बन जाएगा फिफ्टीन बन, सॉरी फिफ्टीन नहीं, न्यूमरेटर देखना है ना अपने को। इधर फाइव में थ्री से कराओगे न्यूमरेटर पे किससे होगा, यहाँ पे भी थ्री से होगा तो ये नाइन बनेगा यहाँ पर। इधर फाइव से कराओगे तो न्यूमरेटर पे भी फाइव से होगा तो यहाँ कितना बनेगा, टेन बनेगा। और इधर फिफ्टीन है ही तो यहाँ किसी से नहीं कराना, इलेवन बनेगा। और ये जो निशान आपको दिखाई दे रहे हैं ये तो बिल्कुल सही लगे हुए हैं और सही लगे हुए तो यही आंसर। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर अगला थ्री और फोर क्यों नहीं चेक किया? तो यार because S S C में चार ही ऑप्शन दिए होते हैं, एस एस सी का एग्जाम देने जाओ या railway का, और उन चार में से कोई एक सही होना है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका, ऑप्शन नंबर टू आपका सही हो चुका है, तो टाइम वेस्ट करने की नीड नहीं है। तो इस क्वेश्चन को अगर हम देखें तो ये ईजी क्वेश्चन है। जनरली मैंने फ्रैक्शन कंपैरिजन के एक भी क्वेश्चन आपको नहीं बताया और मुझे नहीं लगता वहाँ पर नीड भी है। आप लोगों को कॉन्सेप्ट सारे पता है, आप ऑलरेडी कर लोगे। तो ये इजी क्वेश्चन था। चलो अब एक्चुअल क्लास स्टार्ट करते हैं, राइट। ये इजी था, गायब मत हो जाना। अब एक्चुअल क्वेश्चन से स्टार्ट होते हैं और ये देखो इस क्वेश्चन का आंसर दो। ऐसे क्वेश्चंस बहुत रिपीट हुए हैं। कह रहे हैं एक सिक्स डिजिट का नंबर है जिसे फॉर्म किया गया है एक थ्री डिजिट के नंबर के रिपीटिशन से। डिजिट के नंबर का रिपीटिशन क्या है, जैसे इसको समझो, यहाँ पे बताया है कि two five six two five six, छह डिजिट का जो नंबर है इसको two five six two five six अगर हम ले लेते हैं, देखो ये टू फाइव सिक्स के रिपीटिशन से बना हुआ है ना, तो इसकी बात कर रहे हैं। या फिर ये लिखा हुआ है कि अगर आप six seven eight six seven eight ले लेते हैं तो इस तरीके से किन्हीं भी तीन डिजिट के रिपीटिशन से बनाया गया। और कुछ भी हो सकता है यार, आप seven two four seven two four ऐसा ले सकते हैं। तो ये केवल एक जनरलाइज्ड फॉर्मेट भी है आपको समझने के लिए। तो अगर तीन डिजिट के किसी भी नंबर को आप रिपीट कर दोगे तो सिक्स डिजिट का एक नंबर बनेगा। क्या ये बात क्लियर है? तो कह रहे हैं ऐसा जो सिक्स डिजिट का नंबर बनता है, any number of this form is always exactly divisible by what. तो इस फॉर्म का कोई भी नंबर हमेशा किससे डिविजिबल होगा, ठीक है, इस फॉर्म का, इस रूप की कोई भी संख्या हमेशा किससे विभाजित होगी। ऑप्शन दिए हैं सेवन, इलेवन, थर्टीन और लास्ट में दिखा है वन जीरो जीरो वन। देखो डियर, सीजीएल एग्जाम पे पूछा क्वेश्चन है और बहुत बार ऐसे फॉर्म रिपीट हुए हैं। कई लोगों को इसका आंसर याद होगा और वो आंसर क्या है, वो है वन जीरो जीरो वन, ठीक है। अब जिन्हें नहीं पता वो समझेंगे कैसे करना है अपने को। तो इसको सबसे पहले हटाओ।
देखो हम कोई भी नंबर अगर लेंगे तो इसको मैं थोड़ा बेसिक फॉर्म पे लेके नहीं जा रहा, थोड़ा आसान से आपको समझाता हूँ। जैसे ये लिखा है, पहला ही नंबर लिखा था two five six two five six, ठीक है। अब इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो क्या मैं कुछ ऐसा लिख सकता हूँ कि ये लिखा है two five six three times zero plus two five six, भाई बोल सकते हैं कि नहीं? ऐसा लिखा हुआ है कि नहीं लिखा हुआ है? दो लाख छप्पन हजार प्लस दो सौ छप्पन अगर जोड़ दो तो वही लिखा है two lakh fifty six thousand two hundred fifty six, यही है ना। अब मैं कहता हूं कि आप इधर एक काम कर सकते हैं, क्या आप यहां से टू फिफ्टी सिक्स कॉमन ले सकते हैं? अब बोलेंगे सर बिल्कुल ले सकते हैं। तो क्या होगा यहाँ पर, देखो वन के बाद कितने zero, three times zero and plus कितना वन, भाई यहां से वन हो जाएगा ना। अब क्या बचा यहाँ पर टू फाइव सिक्स, और यहाँ देखो क्या बचता है वन जीरो जीरो वन। अब जो भी आपका रिजल्ट आएगा वो कुछ चीज़ों से डिवाइड होगा, जैसे टू फिफ्टी सिक्स से डिवाइड होगा, टू फिफ्टी सिक्स के जितने फैक्टर्स होंगे उनसे भी डिवाइड होगा, और साथ ही साथ वन थाउजेंड वन से भी डिवाइड होगा। बट ये समझो यहाँ पर जो नंबर हैं, यहाँ आपने टू फिफ्टी सिक्स के साथ किया है तो टू फिफ्टी सिक्स और उसके जो फैक्टर्स आएंगे वो डिफर कर सकते हैं। बट इसी फॉर्म पे अगर कोई भी नंबर होगा तो वहां पर वन जीरो जीरो वन तो हमेशा फिक्स होगा ना। आप कोई भी नंबर ले लो, आपने ये लिया seven twenty four seven twenty four, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो भी ऐसा ही बन जाएगा कि सेवन ट्वेंटी फोर, और जब कॉमन लेंगे आगे, जब प्रॉपर लिख लेंगे तो वन जीरो जीरो वन यहाँ पे भी बनेगा। तो ये जो पार्ट है ये हर जगह कॉमन होगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? और आपको ये पता है कि अगर कोई दो नंबर हैं ए और बी, तो ये जो इनका प्रोडक्ट होगा वो ए से भी डिविजिबल होगा और बी से भी होगा, हाँ या ना? अब बी क्योंकि हर जगह पे यहाँ कॉमन आ रहा है that is one zero zero one, तो हम बोल सकते हैं सर ये जो ऑप्शन नंबर फोर है ये सही हो जाएगा, इससे नंबर हमेशा डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये एक इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम पे हमेशा पूछे जाते हैं, तो इन्हें आप लोग याद रखेंगे। क्लियर है बात? समझ गए? समझ गए हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक मारो, ठीक है। और अगले वीडियो पे, सॉरी वीडियो कहाँ यार, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। आंसर देखते ही मारना है। इस फॉर्मेट के कई हो सकते हैं, जैसे तीन डिजिट को रिपीट करके दो बार बनाया, तीन बार भी रिपीट कर सकते थे, दो दो डिजिट का रिपीटेशन दो बार या तीन बार या चार बार भी कर सकते थे। अगर आप ये फॉर्मेट समझ गए ना, ये जो कॉन्सेप्ट आपको समझाया ये पार्ट, तो आप किसी भी ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, चलो जल्दी से इसका आंसर बताइए। Which of the following number will always divide a six digit number that is formed by repetition of two numbers, that is what, x y x y x y। तो ये फॉर्म है आपकी बार x y x y x y, ऐसा फॉर्म है। और कह रहे हैं ऐसा अगर रिपीटिशन होता है तो किससे डिविजिबल हमेशा होगा। जो लोग इस चीज़ को समझ चुके वो सीधा आंसर मारेंगे सर शायद ऑप्शन नंबर टू है यहाँ पर। ये कहाँ पूछा गया? डाटा एंट्री और डाटा एंट्री ऑपरेटर और एल डी सी के एग्जाम के अंदर, राइट। तो भाई क्या करना है बताऊं क्या इसको? जैसे कई बार लोगों को एक्स वाई एक्स वाई समझने में दिक्कत होती है, तो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। ये लिखा हुआ है twenty four twenty four twenty four, right. और इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं कि twenty four four times zero plus twenty four hundred और प्लस ट्वेंटी फोर लिख सकते हैं ऐसा। जैसे ही ऐसा आप लोगों ने लिखा तो आपने कहा सर अब की बार ट्वेंटी फोर कॉमन ले लीजिए, तो क्या बचेगा one and how many zeros four plus one two zero and plus कितना वन। अब इसको देख लेंगे तो ट्वेंटी फोर तो यहाँ पर क्या हो गया, कॉमन ही रहेगा, ये बनेगा one zero one zero one और ये कौन सा है, देखो अब की बार कॉमन क्या है one zero one zero one, तो ये जो आपका ऑप्शन नंबर टू है ये सही हो जाएगा। क्लियर है बात, जो ऑप्शन टू है ये सही हो जाएगा। तो I think चीज़ समझ में आ गई होगी। आप ऐसे किसी क्वेश्चन को देख के आंसर मार सकते हैं। सबसे ज़रूरी चीज़ ये कहाँ से आ रहा है, क्या रीज़न है उसका, ये आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है ना। और भाई हमसे पढ़ोगे तो क्लियर होगा ही, <laughs> हवाबाजी चलेगी नहीं, करना पड़ेगा आपको। अब कोई भी क्वेश्चन अगर आएगा तो आप इसका कॉन्सेप्ट भी जानते हैं और आप उसकी ट्रिक भी समझते हैं कि तुरंत के तुरंत उसे ख़त्म कैसे करना है। तो सेकंड्स में ख़त्म हो सकता है देखते ही, बट डियर कभी भी क्वेश्चन ऐसा आप सेकंड्स में खत्म करते हैं तो सेकंड्स में खत्म करने के पहले आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, उसको देख के कर दोगे। अदरवाइज फिर लगेगा इस क्वेश्चन के लिए ये ट्रिक, दूसरे के लिए वो ट्रिक, क्वेश्चन घुमा के रख देंगे तो सारी ट्रिक क्या हुई, ढक्कन हो गई, राइट। वो सब अपने को नहीं चाहिए। तो क्लियर है, चलो अगला क्वेश्चन करके दिखाओ। इसको देखो, the smallest number that should be added to thousand so that it is completely divisible by forty five. हजार में वो छोटी से छोटी कौन सी संख्या जोड़ें ताकि जो रिजल्ट आए ना वो फोर्टी फाइव से डिविजिबल हो। अब यहाँ पे आपको फोर्टी फाइव की डिविजिबिलिटी थोड़ी सी क्लियर होनी चाहिए, या फिर अगर डिविजिबिलिटी क्लियर है तो आप जल्दी कर पाओगे, है ना, डिविजिबिलिटी का रूल अगर जानते हो। और अगर बेसिक से जाओगे तो फिर बेसिक से जाने में आपको टाइम लगने वाला है यहाँ पर। तो कह रहे हैं हजार में कौन सी संख्या जोड़ें कि जो रिजल्ट आए वो फोर्टी फाइव से डिवाइड हो। अब मुझे पता है कोई ना कोई एक तो जोड़ेंगे ही। अगर हज़ार में पैंतीस जोड़ेंगे तो ये बनेगा one zero zero three five, अगर अस्सी जोड़ेंगे तो one zero zero eight zero, twenty add करेंगे तो one zero zero two zero और टेन ऐड करेंगे तो वन जीरो जीरो, यार कहाँ लिख गया, ज़्यादा जीरो जीरो में एक्स्ट्रा बढ़ा गया, दस हज़ार नहीं ना हज़ार है, one zero three five, one zero eight zero, one zero two zero and one zero one zero, ये होना चाहिए ना, ये चार नंबर, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इन्हीं चार में से कोई ना कोई एक रिजल्ट बनेगा आपके पास, ठीक है, इन्हीं में से कोई एक ऑप्शन होगा। अब क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि पैंतालीस से डिवाइड होना चाहिए। पैंतालीस से डिविजिबिलिटी रूल बताओ, को प्राइम फैक्टर्स बताए थे आपको डिविजिबिलिटी में, तो नाइन और फाइव दोनों से डिविजिबल होना चाहिए। तो भाई अगर कोई नंबर नाइन और फाइव दोनों से डिविजिबल होता है तो वो नंबर पैंतालीस से भी डिविजिबल होगा। क्लियर है बात। अच्छा मुझे पता है कि इन्हीं चार में से अगर आंसर तो नाइन और फाइव दोनों की डिविजिबिलिटी चेक करो। नाइन की डिविजिबिलिटी कहती है सभी डिजिट्स का सम नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। जिस भी नंबर की डिविजिबिलिटी आप नाइन से चेक करते हो उसके सभी डिजिट्स का सम कर लीजिए और वो नाइन से डिविजिबल होना चाहिए। तो देखो यहाँ पे नहीं हुआ, सम टू बन रहा है, यहाँ पे नहीं हुआ सम थ्री बन रहा है, यहाँ पर बन सकता है और पहले वाले केस में यहाँ पर भी बन सकता है, सम हो रहा है। अच्छा फाइव से तो दोनों के दोनों डिविजिबल है, सो फाइव की डिविजिबिलिटी चेक करने की कोई नीड नहीं है। बट आप कहोगे सर पहला आंसर या दूसरा आंसर, तो ऑब्वियस सी बात है पहला आंसर हो जाएगा, because एक बात बोली गई, ये देखो स्मॉलेस्ट नंबर, छोटा संख्या जोड़नी है तो ये थर्टी फाइव ऐड करेंगे और आपका नंबर बनेगा कितना, वन जीरो थ्री फाइव, बात बन जाएगी। क्लियर है बात? तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। कोई डाउट हो अगर तो बताएं। I think बहुत सिंपल है यार, अगर डिविजिबिलिटी क्लियर है ना और थोड़ा अच्छे से आपने प्रैक्टिस कर रखी है तो आप कोई भी क्वेश्चन निपटाएंगे। ये भी देखो S S C C G L exam पे लिखा आया हुआ है, तो यार कोई नहीं यार कि पहले आया तो अभी नहीं आएगा, अभी लेटेस्ट आया तो बिल्कुल नया क्वेश्चन आया, ऐसा भी कोई रूल नहीं है कि एस एस सी एकदम से चेंज कर देगा सिलेबस, ऐसा भी नहीं है। चेंज तो हमेशा होते हैं। ये समझ लीजिए कोई भी आप एग्जाम देने जाएंगे तो twenty five to thirty percent तो उसमें हमेशा आपको चेंजेस मिलेंगे और ऐसा मिलना भी चाहिए फेयर कंडक्शन के लिए एग्जाम के। तो यार कोई भी चीज़ कभी भी आ सकती है, आपको कॉन्सेप्ट समझने हैं। एक बार समझ गए ना, दिमाग पे चीज़ें बैठ गई, फिर कोई भी एग्जाम आए, कैसा भी आए, एस एस सी हो, railway हो, बैंकिंग में भी आप ये सब चीज़ें अप्लाई कर सकते हो। कॉन्सेप्ट अच्छे होने चाहिए आपके, ठीक है। चलो अगला करोगे, दें अगला क्वेश्चन। ये देखिए, the product of two positive number is one one five two zero. दो धनात्मक संख्याओं का गुणनफल ग्यारह पाँच सौ बीस है। Their quotient is nine by five, भागफल नौ बटे पाँच है। इसका मतलब क्या है कि अगर एक नंबर x है और दूसरा y है तो डिवाइड करने पे नाइन बाई फाइव आता है, ये क्वोशेंट है, ठीक है, ये मतलब है इस चीज का। Then find the difference of the two numbers, दोनों संख्याओं का अंतर बताइए, x difference y पूछा गया है यहाँ पर, ठीक। तो ये रेशियो है, ध्यान रखिएगा आप लोग। तो कहते हैं product of two numbers is one one five two zero. अच्छा मैंने क्योंकि कैपिटल माना हुआ है तो मैं इनको सीधे नाइन एक्स या फाइव एक्स मान लूँ, आपको केवल समझाने के लिए कर रहा हूँ, अगर आपको क्लियर है चीज़ें तो आप बहुत जल्दी कर लोगे। और दोनों का डिफरेंस पूछा गया तो डिफरेंस यानी कि फोर एक्स की वैल्यू आपसे पूछी गई है, ठीक है, प्रोडक्ट दिया हुआ है। एक्स वाई में कंफ्यूज मत होना, ये कैपिटल एक्स कैपिटल वाई दिए और उधर मैंने स्मॉल लिया, आप चाहो तो ए बी ले लो, ठीक है। देखो इसके बेसिक मेथड पे मत जाना, थोड़ा सा समझो इसको, आप जल्दी कर सकते हैं। प्रोडक्ट दिया हुआ है one one five two zero, तो आपको पता है nine x into five x की value one one five two zero दी है। अब यहाँ पर कई बार लोग डाउट में रहते हैं, सर आप x क्यों ले रहे हैं, क्या हम नाइन फाइव फोर्टी फाइव नहीं कर सकते? नहीं कर सकते, आंसर गलत हो जाएगा, because product में एक्स स्क्वायर का एक कोफिशिएंट आता है और अगर आप बिना x लिए करते हो ऐसे क्वेश्चन को तो आप कई बार x को भूल जाते हो। अगर आपको याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे मुझे याद है कि x का कोफिशिएंट आता है तो मुझे पता है कि जो भी वैल्यू आनी है nine into five means forty five से डिवाइड करने के बाद उसका मुझे स्क्वायर रूट लेना है, ये मुझे पता है क्योंकि मैंने ऐसे क्वेश्चन करे हैं पहले, आपने भी जिन्होंने करे होंगे उन्हें पता है। बट अगर नहीं आपको चीज़ क्लियर है तो ध्यान रखिए मल्टीप्लिकेशन में हमेशा आप x साथ में लेते हैं, ठीक है। तो ये बनेगा फोर्टी फाइव एक्स स्क्वायर। अब ये किसके इक्वल हो जाएगा, वन वन फाइव टू zero के। यहाँ से अगर एक्स स्क्वायर की वैल्यू पूछें तो आपको यहाँ पर डिवीजन करना पड़ेगा किससे, फोर्टी फाइव से, तो पहले नाइन से कर दो, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और नाइन वन ज़ा कितना हो गया नाइन, क्या बचा टू बचा। देखो ये one one five two zero, ठीक है, one one five two zero में क्या कर दो, नाइन से डिवीजन कर दो तो नाइन वन ज़ा नाइन, फिर कितना बचता है टू, ट्वेंटी फाइव बचेगा, तो नाइन टू ज़ा कितना एटीन, और फिर क्या बचता है आपके पास आ, नहीं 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 नाइन वन ज़ा हाँ नाइन टू ज़ा एटीन, फिर क्या बचा आपके पास सेवन, तो नाइन कितने बार, एट ज़ा ट्वेल्व एट्टी बचेगा। तो यहाँ पर बचा कितना ट्वेल्व एट्टी, और अभी भी ये डिवाइड हो जाएगा किससे, फाइव से, तो फाइव से डिवीजन कर लेंगे तो कितना बन जाएगा दो सौ छप्पन, टू फिफ्टी सिक्स। तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू अगर टू फिफ्टी सिक्स बनती है तो क्या एक्स की वैल्यू सिक्सटीन बन जाएगी? बोलो। अब नंबर निकालने की नीड नहीं है, ठीक है ना, नंबर निकालने की कोई नीड नहीं है। आपसे क्या बोला गया यहाँ पर कि भाई अपने को वैल्यू चाहिए कितने की, डिफरेंस की, और डिफरेंस कितना बनता है यहाँ पर, देखो इन दोनों का डिफरेंस फोर एक्स बन रहा है ना, तो फोर एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जो डिफरेंस है यानी कि फोर एक्स, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्सटीन इंटू फोर, तो ये क्या लिख रहा है सिक्सटी फोर है ना, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। तो बात क्लियर है यहाँ से, देख लो भाई, बात अगर क्लियर है तो निकाल सकते हो। अच्छा एक चीज़ और देख सकते थे, जिन्होंने x square equal to fifty six पे ही आंसर पकड़ लिया वो भी अच्छी बात है। आपको देखा x square equal to fifty six, तो अब जो डिफरेंस आना है वो सिक्सटीन का मल्टीपल ही होना चाहिए, तो सिक्सटीन का मल्टीपल सिक्सटी हो नहीं रहा है, सेवेंटी फोर हो नहीं रहा है, सेवेंटी हो नहीं रहा है, तो यहाँ से भी सिक्सटी फोर दिख गया। तो यहाँ से आप लोग जो कर लेते वो यहाँ पे दो से चार सेकंड अपने बचा लेते, या कई केस पे, कई लोगों के केस में वो शायद दस से पंद्रह सेकंड भी बचा लेते। ये डिपेंड करता है अपने अपने टैलेंट पे। तो अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो ये आपका सेकंड और कम होता चला जाएगा। और सिंपल सी बात है, जैसे अच्छा लगे करना, बट आपका टाइम एग्जाम पे बहुत मैटर करता है, तो उसको आपको बहुत ही अच्छे से सेव करना है। क्लियर है बात? इस क्वेश्चन को समझे, जो बताना चाहता हूँ वो समझे आप लोग। मैं बताना ये चाहता था कि आप यहाँ पर x क्यों लेते हैं। अगर डायरेक्ट कर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि डिवाइड करने के बाद पैंतालीस से डिवीजन कर देंगे तो आने वाली वैल्यू का स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। स्क्वायर रूट वगैरह भी याद होने चाहिए, स्क्वायर रूट क्या होता है, स्क्वायर क्या होता है, याद होने चाहिए आपको। और फिर आगे तो बेसिक है। तो क्लियर बात समझ में आई? एक और रेडी हो? चलो इसको करो। How many natural numbers are divisible by seven between three and two hundred. तीन और दो सौ के बीच कितनी संख्या ऐसी है जो सात से डिविजिबल है? तो तीन से स्टार्ट होगा, तीन चार पाँच छः और कहाँ तक जाएंगे आप, one ninety nine, two hundred तक जाएंगे, ठीक है। तो पूछा कितने नंबर्स सेवन से डिविजिबल हैं। बेसिक कभी भी नहीं करना होता ऐसे क्वेश्चन को, आपका आंसर कई लोगों का आ गया होगा यहाँ पर। तो आपको पता है पहली संख्या क्या डिविजिबल होगी, सेवन, फिर फोर्टीन, फिर ट्वेंटी वन, इसी तरीके से डिवीजन चलता चला जाएगा। अच्छा एक बात ध्यान रखना, कभी भी अगर बिटवीन की बात करते हैं ना तो बिटवीन के केस में थ्री नहीं लेंगे और टू हंड्रेड भी नहीं लेंगे, इनको कभी भी इंक्लूड नहीं करोगे। तो आप यहां से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे फोर से वन नाइन्टी नाइन तक, इस रेंज पे आप देखेंगे। बिटवीन में कभी भी ऐसा नहीं लेंगे। अगर लिखा होता फ्रॉम थ्री टू three to two hundred, three and नहीं होता फिर, from three to two hundred, तीन से दो सौ के बीच। तो अब की बार थ्री भी इंक्लूड होता और टू हंड्रेड भी इंक्लूड होता। क्लियर है बात? तो सेवन, फोर्टीन, ट्वेंटी वन इस तरीके से चलेगा। तरीका सबसे आसान अभी बता रहा हूँ, आगे जब ऐसे क्वेश्चंस आएंगे तो मैं और आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, ठीक है। बिल्कुल आसान मेथड क्या है कि तीन से दो सौ के बीच गए हैं, अगर हम डायरेक्टली देखें तो यहाँ पर दो सौ उठा लीजिए, ठीक है, दो सौ उठा लें और इस पर आप डिवीजन कर दें किससे, जिससे निकालना है कितने डिविजिबल है, तो सेवन से। तो सेवन टू ज़ा कितना हुआ फोर्टीन, कितना बचा सिक्स, और सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। अब कभी भी रिमाइंडर से मतलब नहीं है, चार रिमाइंडर बचेगा तो उसका कोई यूज़ नहीं है, आप केवल क्वोशेंट पे ध्यान दें, जितना क्वोशेंट आया वो आपका आंसर हो जाएगा। So answer will be twenty eight. Clear है बात? कुछ चीज़ समझ में आई? तो क्या यहाँ पर कितने नंबर ऐसे हैं जो सात से डिविजिबल हैं, तीन से दो सौ के बीच में हैं? तो मैंने देखा कि तीन से दो सौ के बीच कितना दिखाई दे रहा है, सीधे सीधे देखो तीन तक कोई भी नंबर सात से डिविजिबल नहीं था और दो सौ भी डिविजिबल नहीं था, जो भी है इनके बीच में ही आए हैं, इसलिए मैंने डायरेक्टली इस चीज़ को लगा दिया। अब कई बार क्या होता है कि इसको अगर मैं एट से स्टार्ट करता तो मुझे कुछ अलग देखना पड़ता, ठीक है, वो भी मैं आपको आगे वीडियोस में बता दूंगा, कई सारे टाइप बनते हैं इसके। ये तो इसका सिंपलेस्ट फॉर्म था, तो ये एक सिंपल क्वेश्चन था। तो इस टाइप के क्वेश्चन जितने भी आपको दिखाई देते हैं वो सारे के सारे आप आराम से कर सकते हो। तो क्लियर हुआ यार कितने क्वेश्चन? अभी तक छह क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस कर लिए, one two three four five six, ठीक है। तो I think कुछ तो समझ में आया होगा। केवल जो कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ ना, जो तरीका बता रहा हूँ किस तरीके से आपको करना चाहिए, उस चीज़ पे अगर आप फोकस कर लेंगे ना तो आप बहुत ही अच्छे से चीज़ों को समझ भी पाएंगे, एग्जाम पे अप्लाई भी कर पाएंगे। और अभी जो हम लोगों ने करना सीखा है ना, अब हम केवल बेसिक पे नहीं चल रहे हैं, थोड़ा क्वेश्चंस हैं एग्जाम वाले, तो आपको दिख रहा है कि हम स्पीड कैसे इंक्रीज कर सकते हैं, अपने टाइमिंग को कैसे डिक्रीज कर सकते हैं। तो अभी उन सभी लोगों को भी मज़ा आ रहा होगा पढ़ने में जो पहले पढ़ भी चुके हैं, राइट। तो प्रैक्टिस भी अच्छी हो जाएगी और क्वेश्चंस भी आप कुछ ना कुछ नए कॉन्सेप्ट्स भी सीखेंगे, कॉन्सेप्ट सीखेंगे आप क्वेश्चंस के थ्रू। तो भाई जिनको भी ये सब अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है अच्छे से, सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, ठीक है, हमेशा लाइक कर दिया करो। और ऐसे ही वीडियोस आपको लगातार मिलते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। और अपने सारे फ्रेंड्स फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दो यार। और जो हमारे फेसबुक ग्रुप है, फेसबुक पेज है, doubt group है या टेलीग्राम चैनल है, सबसे इंपॉर्टेंट टेलीग्राम चैनल है, उसको आप लोग फॉलो कर लें ताकि जो भी डिटेल्स मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं आपको मिल जाए, कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो। यूट्यूब मिस कर देता है कई बार, नोटिफिकेशन सेंड नहीं करता है, बट मैं नहीं मिस करता हूँ, हमेशा क्लास के पहले सेंड कर देता हूँ, तो आपसे कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। आप डायरेक्टली लाइव आके इंटरेक्शन के साथ पढ़ पाएंगे। और इन सबके लिंक्स डिस्क्रिप्शन पे हैं। ये जो कॉन्टैक्ट नंबर दिख रहा है, यहाँ पर कोई भी डाउट हो, आपका डाउट क्वेश्चन हो तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। और अगर क्लासेस रिगार्डिंग कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए कि सर ऑफलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी है ऐसा कुछ, तो आप डायरेक्टली इस पर कॉल कर सकते हैं, हमारे काउंसलर से आपकी बात हो जाएगी। क्लियर है बात? तो चलो भाई, क्लासेस हमारी कानपुर में होती हैं, बता दूं, ठीक है, ऐसा ना हो कि दिल्ली में रह के कानपुर के लिए कॉल करना, फिर कानपुर आना पड़ेगा, और अभी आना नहीं, कोविड चल रहा है बहुत भयानक, राइट। जब क्लासेस खुलेंगी तो इन्फॉर्मेशन सभी को मिल जाएगी। तो बस यार इतना ही आज के लिए, और मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो पर। चलो बाय, एंड करते हैं अब।